अस्सलाम वालेकुम, Waheed Jadoon. Let's talk about protest, <clears throat> struggle, protest क्यों, किस लिए, क्या आपका गोल है, क्या आपका विजन है, क्यों चाहते हैं, क्या कन्वे करना चाहते हैं। आ, मैं एक ज़माने में कराची के अंदर जिस वक्त I started my theatre in 89, आ, उस ज़माने की जो स्ट्रगल थी, आ, जिस तरीके से, क्योंकि एक बेकरारी थी, एक जुनून था, करना है कुछ। और क्योंकि मैंने ज़िंदगी में एक चीज़ सीखी थी कि आप किसी पे डिपेंड मत करें, आपने जो करना है एटलीस्ट उसको स्टार्ट करें, ऑटोमेटिकली आपकी टीम बन जाती है, आपके गिर्द आपको हेल्प मिल जाती है। आ, यहाँ पे आ, एक मूवमेंट चली थी जो जिसपे मैं शाम, मैं भी शामिल हुआ, उसका नाम था ऑक्यूपाई वॉल स्ट्रीट। बेसिकली यहाँ का जो एक बैंकों का निज़ाम है, यहाँ जो एक सूद का निज़ाम है, जिसकी वजह से आम आदमी बहुत ज़्यादा सफ़र करता है और बिल्कुल लोग जो हैं वो मैकेनिकल रोबोट बन चुके हैं। बस वो ये होता है कि हफ्ता काम करें, महीना काम करें, साल काम करें, एंड ऑफ द डे सिर्फ वो अपनी बेसिक नेसेसिटीज पूरी कर सकते हैं, वो अपने लिए कुछ बचा नहीं सकते, इंजॉय नहीं कर सकते। और कई कई लोग जो होते हैं पूरी ज़िंदगी काम करते हैं, जब वो रिटायरमेंट पे आते हैं उसके बाद जब वो पीछे मुड़ के देखते हैं तो उनके हाथ में कुछ नहीं होता है। इवन जिस घर में वो रह रहे होते हैं वो घर भी उनका नहीं होता, क्योंकि वो उसको फुलफिल नहीं कर पाते। और तालीम का निज़ाम भी जो है वो बिल्कुल एक कॉरपोरेट बिजनेस की तरह है, फाइनेंशियल एड और जिस तरीके से, एनीवे दिस इज ऑल। तो मैंने सोचा यार मैं भी इसका पार्ट बनूं, क्योंकि क्योंकि मैं हमेशा से क्लासिफिकेशन के ख़िलाफ़ हूँ। मुझे ये जो क्लास सिस्टम है इससे पता नहीं क्यों चिढ़ है, क्योंकि इसकी वजह से आ, बहुत सारे लोग जो होते हैं, टैलेंटेड लोग होते हैं, उनके रास्ते बंद हो जाते हैं, क्योंकि लोग उनको डोमिनेट कर देते हैं, अंडरमाइन कर देते हैं, जिससे उनका कॉन्फिडेंस शैटर्ड हो जाता है और वो अपनी जो हिम्मत होती है वो उसको ख़त्म कर देते हैं। तो मैंने एक मूवमेंट यहाँ उसकी ऑक्यूपाई वॉल स्ट्रीट के दरमियान में एकदम मैंने सोचा, you know why not I can start my own movement. So I started a art protest on Wall Street. I said, I'm going to go in a funniest way, I'm going to go in a more delight way to convey my message. Anyway, uh, सबसे पहले तो मैं किसी और आर्टिस्ट को बेचारे को कन्विंस करता, सबसे पहले मैंने कहा you know I am going to start. So मैंने क्या किया कि एक साढ़े आठ सौ फुट की दीवार के ऊपर एक कोने से पेंटिंग्स करना शुरू कर दी।
सात आठ महीने जनाब उस साढ़े आठ सौ फुट बाई फोर्टीन फीट के म्यूरल को पेंट करता रहा, पेंटिंग्स बनाता रहा। जो भी मेरे अंदर एक्सप्रेशन था या डिप्रेशन था या फ्रस्ट्रेशन थी, उसको मैं चाह रहा था कि मैं बाहर लेके आऊँ। बाद में अल्लाह का शुक्र ये हुआ, कुछ और आर्टिस्ट आए, फिर उसके बाद आ, कुछ आ, बड़े मज़ेदार किस्म के रैप सिंगर्स थे वो आए, डांसर्स आए, तो ये मैंने शुरू किया। अब जब हम ये ये प्रोटेस्ट करते थे तो लोग ये समझते थे कि ये कोई फेस्टिवल हो रहा है, लोग उसके अंदर मिंगल अराउंड कर रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं। And the best part was this, the message which is I have in my heart, उसको मैं बेसिकली बाहर निकाल के बता रहा था कि यार ये ज्यादती हो रही है, इसको खत्म करें। मुझे इमरान खान की एक बात बहुत अच्छी लगती है, इमरान खान वॉरियर है, जिस भी चीज को अपना बेबी बनाता है, मतलब जिस भी चीज को वो करना चाहता है उसके लिए वो मेहनत करता है और आखिर में जाके उसको अचीव करता है। चाहे वो आ, पाकिस्तान क्रिकेट टीम थी, वो उसको लीड कर रहा था, उसके बाद हॉस्पिटल। आपको ये चीज़ मैं आपको बताऊं क्योंकि मैंने अपनी आंखों से देखा है, मैंने खान साहब को देखा है कि जिस ज़माने में वो एस के एम टी के लिए काम कर रहे थे, मैंने भी आ, एक सर्टेन टाइम पीरियड में काम किया एस के एम टी के लिए, मुझे बड़ा अच्छा लगा। उस बंदे ने गिव अप नहीं किया, करता रहा। उसके बाद उसने कहा जी he is going to be a politician, और उसने जाके अपना कहा मैंने पार्टी बनानी है, उसके बाद मैंने इस मुल्क को लीड करना है। वो अपनी मेहनत करता रहा, आज माशाल्लाह माशाल्लाह वो उस मुकाम पे पहुंच गया। ये बात मुझे बड़ी अच्छी लगती थी। मेरी अपनी स्ट्रगल थी, मैं अपनी कोशिश कर रहा था। इंसान को अपनी स्ट्रगल पे, अपने विजन के ऊपर ट्रस्ट होना चाहिए, चाहे आपके हालात साथ दें या न दें, कोई आपका हाथ पकड़े या ना पकड़े, लेकिन आप क्लियर हो अपने काम के लिए। खैर, इंसान ट्राई जरूर करे, कोशिश जरूर करे और उसके ऊपर और परसिस्टेंटली कर ले। कभी कभी क्या होता है, चीजें कम अरसे में हो जाती हैं, कब कभी कभी टाइम लगता है, लेकिन हो जाती हैं। मेरा art protest on Wall Street अच्छा रहा। बाद में एक दिन हम लोग बैठे हुए एनालाइज कर रहे थे, काफी सारे दोस्त बैठे हुए थे, आपस में डिस्कस कर रहे थे कि यार हमने अचीव क्या किया।
What exactly we achieved out of this Occupy Wall Street and Art Protest on Wall Street और जितनी भी मूवमेंट जो छोटी छोटी चली, इसके अंदर एक और मूवमेंट बाद में चली थी एवरी लाइफ is matter, वो भी थी। इस तरह बहुत सारी और चीजें चली। तो या जिस तरह खान साहब का धरना था, लेकिन इस प्रोटेस्ट से एक फायदा ये हुआ कि काफी सारी लोगों को जॉबें मिली। I think estimated जो जॉब्स हैं जो न्यूयॉर्क के अंदर जो उस वक्त एस्टिमेट की गई थी वो थी साठ हजार। मॉर्गेज रेट कम हुआ, बैंकों को झटका लगा, उन्होंने 1.2 percent, one point one percent mortgage rate कम किया। उसकी वजह से आम लोगों की जिंदगी में एक रिलीफ आया। I am not going to take this credit, I am not saying कि I did that, because जो मूवमेंट होती है वो सब मिल के करते हैं, क्योंकि हर दिल की आवाज होती है वो। लेकिन ये है कि आप जहां पे जो कर सकते हैं वो जरूर करें। मैं हमेशा अपने तमाम नौजवान दोस्तों को, जो भी मेरी जिंदगी में इर्द गिर्द लोग आते हैं या वो अपना प्रॉब्लम बताते हैं, तो मैं उनसे कहा करता हूँ कि यार कोई बात नहीं, जो चीजें हो रही हैं मुझे पता है ये तकलीफ देह हैं, लेकिन अपने आप को फोकस करें, कोशिश करें, मेहनत करें, आप अपने गोल्स अचीव कर सकते हैं। आपकी इंटेंशन सही होनी चाहिए। आप अपनी सबसे पहले तो आप अपनी डायरेक्शन देखें ना कि आप जो कर रहे हैं, कि I think जिस तरीके से अप्रोच कर रहे हैं अपनी चीज को, क्या वो सही तरीका है। उस पे, उस पे मिसाल के एक आदमी ने एक शहर से दूसरे शहर जाना होता है तो जाहिर है वो कहता है कि यार मैं कितनी आसानी के साथ, कितनी इकोनॉमिकली जो मैं इसको अफोर्ड कर सकता हूँ, मैं उस शहर में कम से कम टाइम में पहुंच सकता हूँ। उसमें वो या बस लेता है, ट्रेन लेता है, या नहीं होता तो किसी से लिफ्ट लेता है, नहीं तो किसी साइकिल पे जाता है। और जो बेचारा जिसके पास कुछ नहीं होता वो बेचारा पैदल चल पड़ता है, लेकिन वो इब्तदा जरूर करता है कहीं ना कहीं से।
हर इंसान के अंदर अल्लाह ताला ने एक मुकम्मल कायनात पैदा की हुई है। उसकी ड्रीम्स हैं, उसकी विशेस हैं, उसकी लाइकिंग है, उसकी डिसलाइकिंग है, उसका ओपिनियन है। अल्लाह ताला ने हर इंसान को मुकम्मल पैदा किया। किसी को आप अंडर एस्टिमेट करें, कभी ना करें और कभी अंडरमाइन ना करें। माइट जिस पजल के लिए वो बिल्ड हुआ है, वन डे समवेयर उसका काम आपको नजर आ जाए। सप्रेस मत करें, सुपरसीड मत करें। ठीक है, उसका अपना रास्ता है, आपका अपना रास्ता है। That doesn't mean यार उसके सामने आप स्टॉप साइन लगाएं। आप किसी को धक्का दे के अगर आप ऊपर आ रहे हैं, यकीन माने आप कामयाब आदमी नहीं है। अगर आपने कामयाबी हासिल भी कर ली, उस कामयाबी को आप कभी इंजॉय नहीं कर सकते, वो फेयर नहीं है। किसी ने बड़ी अच्छी बात की है, जब किसी से किसी को हराने के लिए मत खेलो, बल्कि जीतने के लिए खेलो। ये जो जज्बा होता है, ये जो स्पार्क होता है कि I am going to win, I am going to prove, that is a, ये अल्लाह भी आपकी मदद करते हैं। कहते हैं नहीं यार, ये इंसान इतनी मेहनत के साथ, इतने खुलूस के साथ, इतनी सच्चाई के साथ, इतनी अच्छाई के साथ अपने गोल्स की तरफ जा रहे हैं, इसको हेल्प करना चाहिए। अवेयर जरूर रहे कि अवेयरनेस क्या है आपके इर्द गिर्द। Do you think जो आपकी मूवमेंट है या आपका गोल्स हैं, क्या वो पॉजिटिव हैं? उनका पॉजिटिव होना जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। I am not saying कि हम किसी को अंडरमाइन करें और किसी को सुपरसीड करके कहीं पहुंचे, लेकिन हर अंदर, हर इंसान के अंदर तो एक बेकरारी होती है ना, एक जुनून होता है ना, एक, एक कुछ ना कुछ करने का होता है ना। अल्लाह ने ये सांसें दी हैं, अल्लाह ने ये जिंदगी दी है, ये अल्लाह ताला का तोहफा है। फिर सबसे बड़ी चीज़ है कि अल्लाह ताला ने आपको हिम्मत दी है, जायके दिए हैं, रोशनियां दी हैं।
अब फिर अगर आप अपने उन जो आप जिनसे आप इंस्पायर हैं, जिनको आप फॉलो करते हैं, उनकी ज़िंदगी को आप जाके चेक करें तो आपको पता चलेगा कि वो किस किस तकलीफों से गुजरे हैं उस मुकाम तक पहुंचने के लिए। मुकाम ये नहीं है कि उन्होंने पूरे पूरे उनकी शहर उनके नाम पे हैं या उनकी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं। बात यह है कि उनका विजन क्या उसकी, उनके विजन की रोशनी आपके दिलों में चल रही है या नहीं, आपको सीधा रास्ता दिखा रही है या नहीं। That is important thing. Anyway, खुश रहें, अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे। दुआ करें अल्लाह ताला में सीधे रास्ते पे, सिरातिल मुस्तकीम पे चलाए, और जो भी हमने अच्छा काम करना है अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाए, वो हम काम कर सकें। अल्लाह हमें हिम्मत दे और अल्लाह ताला हमारी मदद करे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। Waheed Jadoon.